नमस्कार, Dharm Gyan में एक बार फिर हमारे दर्शकों का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कविता राणा। आज के दिन यानी बुधवार को बुध ग्रह के Rashiparivartan की बजाय उनकी वक्री चाल का आरंभ हो चुका है। दोपहर बारह बजकर तैंतालीस मिनट पर तुला राशि में चल रहे बुध वक्री हो गए हैं और जो कि 3 नवंबर तक रहेंगे। कहते हैं कि अगर कोई भी शुभ ग्रह वक्री होता है तो उसका अशुभ फल वो देखे जाता है। ऐसे में बुध की उल्टी चाल देश दुनिया पर कैसा असर डालेगी, Share Market में क्या उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, बारह राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, बता रहे हैं आचार्य Mayank Sharma जी। आप भी देखिए।
नमस्कार दर्शकों, मैं हूं ज्योतिषाचार्य Mayank Sharma. हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आजकल हम चर्चा कर रहे हैं ग्रहों के Rashiparivartan की और इसी सिलसिले में आज बुध ग्रह का परिवर्तन हुआ है। क्या परिवर्तन हुआ है? Rashiparivartan नहीं हुआ है। बुध ग्रह 14 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर तिरतालीस मिनट पर तुला राशि में चल रहे हैं और तुला राशि में ही मार्गी थे अभी तक, अब तुला राशि में बुध वक्री हो जाएंगे। जी हाँ, तो ये भी एक तरह का परिवर्तन ही है। बुध की वक्री चाल 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगी, और आपको बता दें बुध यहाँ पर 3 नवंबर तक वक्री रहने वाले हैं। तो हालांकि बहुत ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहेंगे, लेकिन जितने भी समय तक रहेंगे कोई बड़ा उलटफेर, उतार चढ़ाव का सामना देश दुनिया में करना पड़ सकता है। इस समय के दौरान आर्थिक स्थितियों में बड़ा उतार चढ़ाव आएगा राशियों की, और जिन व्यक्तियों की कुंडली में बुध जिन चीजों के कारक हैं उन चीजों में कमी भी आ सकती है। यानी कि बुध कोई भी शुभ ग्रह जब भी वक्री होते हैं तो उनका अच्छा नहीं माना जाता है, वो शुभ परिणाम नहीं देते हैं। तो इसी सिलसिले में अब जब बुध वक्री हो चले हैं आज, तो इसका क्या परिणाम 12 राशियों पर पड़ेगा। और बुध जो है गणित का कारक है, बुद्धि का कारक है, कार्य व्यवसाय का, खाकर खासकर आपके बिजनेस का कारक है, धन का कारक है, और इन सब चीज़ों में उतार चढ़ाव का सामना 3 नवंबर तक करना पड़ेगा सभी राशियों को। यानी कि कुछ राशियों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है और कुछ राशियों को 3 नवंबर तक बड़ा सावधान रहने की जरूरत है। 3 नवंबर तक अगर बात करें, क्योंकि बुध Share Market, शेयर बाजार का कारक है, उतार चढ़ाव बना रहेगा, एकदम से मार्केट डाउन रह सकती है, खरीदारी में भी कुछ कहीं ना कहीं ना कहीं कमी रह सकती है, आर्थिक स्थिति भी थोड़ी सी डावाडोल रह सकती है बुध के कारण। जिन व्यक्तियों की कुंडली में बुध वक्री है उनके लिए थोड़ा सा ज़्यादा चिंता का समय रहेगा। जिनकी कुंडली में बुध अस्त हैं उनको भी परेशानी रहेगी, या बुध पाप प्रभाव में है, बुध 6 8 12 में है, तो विशेष सावधान रहने की जरूरत है ऐसे लोगों को।
तो दर्शकों, आज बुध बारह बजकर तैंतालीस मिनट पर यानी कि चौदह अक्टूबर को वक्री हो गए हैं और धन धान्य को संचालित करते हैं, बुध व्यवसाय को संचालित करते हैं, स्नायु तंत्र का कारक भी बुध माना गया है, तो सुख सुविधाओं का कारक भी बुध माना गया है। क्या प्रभाव पड़ेगा बारह राशियों पर, सिलसिलेवार तरीके से बता देते हैं। और सबसे पहले यानी कि आती है बात मेष राशि वालों की। मेष राशि वालों की अगर हम बात करें तो आपके तीसरे और छठे भाव का स्वामी है और ये कहीं ना कहीं सप्तम भाव में बुध बैठेगा। तो सप्तम भाव में दर्शकों बुध बैठने का मतलब ये हो गया है कि आपके काम कारोबार और आपके व्यवसाय को प्रभावित करेगा। जीवन साथी का स्वास्थ्य इस समय खराब रहेगा। काम कारोबार में कोई नुकसान या हानि हो सकती है। इस समय आपसे कोई गलत निर्णय लिया जा सकता है। तो 3 नवंबर तक किसी बड़े बदलाव से तुला राशि वालों को बचना चाहिए, अन्यथा परेशानी रहेगी, धन हानि हो सकती है, बीमार आप हो सकते हैं, जीवन साथी की सेहत भी खराब हो सकती है। थोड़ा समझ समझ कर चलें। इस समय रिश्ता भी आपका होकर टूट सकता है या वैवाहिक जीवन में दरार आ सकती है। जीवन साथी के साथ विचारों में मतभेद भी इस समय रह सकता है। अगर आपका कोई बिजनेस पार्टनर है तो उनके साथ मतभेद से बचें। किसी बड़ी डील को इस समय टाल दें तो ज़्यादा बेहतर है। अगर करना ही है तो कोई शुभ समय में और सोच समझ कर करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। अन्यथा साझेदार के साथ जो नौकरी पेशा लोग हैं, आपके अधिकारियों के साथ या आपके अपने कस्टमर्स के साथ, क्लाइंट्स के साथ वाद विवाद या संबंध भी इस समय बुध खराब कर सकता है। तो ये आपको थोड़ा सा संभल कर चलने की जरूरत है। वृषभ राशि वालों के दूसरे और पांचवें भाव के कारक बुध बन जाते हैं और ये इस समय छठे भाव में रोग ऋण शत्रु के भाव में आपके प्रवेश करेंगे। ऐसे में ये संकेत आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। रोग ऋण शत्रु की वृद्धि करा सकता है, धन हानि हो सकती है, खर्च अधिक रहेगा। आप इस समय भोग विलासता पर दर्शकों को ज़्यादा खर्च कर सकते हैं, क्योंकि वृषभ राशि वालों को देखा है कि वो खाने पीने और ज़िंदगी को एंजॉय करने में बिलीव करते हैं। होना चाहिए, लेकिन फिजूल खर्ची से इस समय बचना चाहिए। इस समय आपका व्यर्थ का खर्च हो सकता है, आपको बीमारी कोई हो सकती है, कोई कष्ट कोई परेशानी इस समय हो सकती है। सोच समझ कर चलें और किसी के साथ व्यर्थ का वाद विवाद से बचना चाहिए। किसी की गारंटी इस समय ना लें, किसी को पैसा उधार ना दें, अन्यथा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है और ये जो पैसा है ये जल्दी से फिर लौट के नहीं आने वाला है। चलिए अब वक्री बुध जो है मिथुन राशि, जिनके कारक ही बुध हैं, उन पर क्या असर डालने वाले हैं। देखिए, आपकी राशि में लग्नेश भी हैं, लगन के स्वामी भी हैं और चतुर्थ के स्वामी भी हैं। तो जब ये वक्री गति से पंचम भाव पे चलेंगे तो इस भाव को क्रिएटिव फील्ड कहा जाता है, संतान का भाव कहा जाता है, रचनात्मकता का, बौद्धिक क्षमता का, समाज में मान प्रतिष्ठा का ये भाव होता है, जनता का भाव भी देखा जाता है। तो इस समय बुध का यहाँ आना ये आपके लिए बड़ा लकी रहेगा, समाज में मान सम्मान की प्राप्ति कराएगा और ये लव रोमांस के भी आपके द्योतक है, यानी कि लव और रोमांस इस समय आपका शुरू हो सकता है। कोई प्रेम संबंधों में कोई रुकावट परेशानी थी तो वो दूर हो सकती है। और बुध का ये गोचर जो है आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा, धन लाभ भी होगा, अच्छा फायदा होगा। जो लोग क्रिएटिविटी से जुड़े हुए हैं, मीडिया लाइन से, फिल्म लाइन से, पत्रकार हैं, एक्टर हैं, क्रिएटिव राइटर हैं, क्रिएटिव डायरेक्टर हैं, उनके लिए ये बहुत ही बहुत अच्छा समय लेके आएगा। आपके द्वारा दिए गए सुझाव इस समय बड़े काम आएंगे, लेकिन थोड़ा कॉन्फिडेंस में कमी इस समय रह सकती है। आत्मविश्वास को आपको बढ़ाना चाहिए। किसी कार्य में अगर रुकावट आ रही है तो उससे अपने कॉन्फिडेंस को गिराना नहीं है, बल्कि आपको आगे बढ़ना चाहिए। चलिए अब आते हैं कर्क राशि पर। कर्क राशि में बुध का प्रभाव बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि यहाँ लग्न के शत्रु माने गए हैं और आपकी कुंडली में बुध जो है तृतीय भाव और बारहवें भाव के कारक हैं। और दर्शकों ये हम बता दें, ये आपके चतुर्थ भाव में इस समय वक्री हो रहे हैं। तो चतुर्थ भाव से हमारी नेम फेम, लोकप्रियता और हमारी चल अचल संपत्ति, प्रॉपर्टी को देखा जाता है। माता माता का सुख का भी ये भाव देखा जाता है। तो देखिए इस भाव में क्या होगा, वक्री होने से माता के साथ संबंध में कुछ खटास आ सकती है, व्यर्थ के वाद विवाद हो सकते हैं, घर परिवार में कोई गृह स्थिति हो सकती है, कोई पुराना रोग इस समय आपकी मदर को तकलीफ दे सकता है या आपको भी कोई पुरानी रोग परेशानी हो सकती है। कार्य व्यवसाय के लिए ये जो गोचर है ये आपका बहुत ही शानदार रहने वाला है। यात्रा पर जाने के आपको अवसर मिलते हुए नजर आ रहे हैं। विदेशों से भी आपको लाभ मिलेगा, यात्रा भी होगी, लाभ भी होगा, खर्च भी लेकिन इस समय अधिक रहेगा। सेहत के मामले में थोड़ा सा ध्यान रखिए। आने वाले 3 नवंबर तक आपको सांस संबंधी रोग, कफ, कोल्ड, एलर्जी ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। खान पान पर इसलिए पूरा संयम बरतें। अब बात करते हैं सिंह राशि की, जहां सिंह राशि में बहुत बढ़िया बुध रहता है, लग्नेश का मित्र है, धन भाव और लाभ का स्वामी है, तो ये वक्री हो गया है। इसको वक्री होने से अगर हम देखें तो वक्री हुआ कहाँ पे, तृतीय भाव में है। मित्रों के साथ कोई व्यर्थ का वाद विवाद मनमुटाव टालें तो आपके लिए बेहतर होगा। सोच समझ कर बोलें, अन्यथा परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस दौरान भाई बहन से या मित्रों से दूरियां बन सकती हैं, संबंध खटास पैदा हो सकती है। यात्राएं होंगी, यात्रा में आपको अपने दस्तावेज को सोच समझ कर रखना चाहिए। हालांकि भाग्य स्थान पर धर्म कर्म पर दृष्टि पड़ने से अगर आप धार्मिक हो जाएंगे तो आपको ये लाभ भी मिलेगा और आपका उत्तम भाग्य का भी सूचक देगा। मान सम्मान की प्राप्ति के लिए भी आपके लिए बुध बहुत अच्छा है। आते हैं कन्या राशि पर, जिनके स्वामी भी खुद बुध हैं। आपकी कुंडली में लगन और दशम में जाकर ये बुध हो रहे हैं और सेकंड हाउस में ये गोचर रहेगा, तो ये आपके लिए मिला जुला रहेगा। घर परिवार में वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। इस दौरान आपके घर में किसी की सेहत थोड़ी खराब रह सकती है या आर्थिक स्थिति थोड़ा सा संकट की रह सकती है, जिसकी वजह से आपको भी मानसिक तनाव रहेगा। हालांकि आप इस समय पैसा अच्छा कमाएंगे, धन लाभ भी होगा, लेकिन वो खर्च होने का संकेत दे रहा है। कार्यस्थल पर आपको बेहद अच्छा लाभ मिलेगा, लेकिन लापरवाही बरतना आपके लिए महंगा साबित हो सकता है। आइए चर्चा कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि में जो कि बारहवें भाव के कारक हैं और भाग्य स्थान के कारक हैं, लगन में ही है। तो बुध की स्थिति अगर तुला राशि वालों के लिए देखें तो काफ़ी मायनों में बहुत अच्छी रहेगी, इनको काफ़ी अच्छा लाभ मिलेगा, धर्म कर्म में रुचि रहेगी, कार्य व्यवसाय में बड़ा अच्छा लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। लव रिलेशनशिप, मैरिड लाइफ बहुत अच्छे रहेंगे। इनको रोग ऋण शत्रु से इस समय मुक्ति मिलेगी, यात्राओं का भी योग बनेगा। तो बुध की स्थिति आपको आशावादी बनाएगी और आपके लिए पूर्ण तरीके से ये बेहतर रहता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन किसी भी कार्य की शुरुआत करते समय थोड़ा सावधानी बरतें, बेफालतू में व्यर्थ के वाद विवाद से तुला राशि वालों को बचना चाहिए। आते हैं वृश्चिक राशि वालों, जहां आपके लिए अष्टम और एकादश भाव के सूचक हैं, बारहवें भाव में वक्री हो रहे हैं, रोग ऋण शत्रु की वृद्धि हो सकती है, आपकी सेहत खराब रह सकती है, मानसिक तनाव रह सकता है, व्यर्थ के वाद विवाद और खर्च अधिक रहेगा, यानी कि आय से ज़्यादा इस समय व्यय रहेगा। थोड़ा सावधानी आपको बरतनी चाहिए और गणेश जी की आराधना करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। चलिए आते हैं धनु राशि की ओर। धनु राशि वालों, आपके लिए ये जो गोचर है ये बड़ा मिला जुला सा रहेगा। जीवन साथी के साथ व्यर्थ के वाद विवाद भी हो सकते हैं। कुल मिलाकर पार्टनर के साथ संबंध थोड़े इस समय खराब हो सकते हैं, थोड़ा सावधानी बरतिए। हालांकि विदेशों से लाभ मिलेगा, कार्य व्यवसाय में तरक्की होगी और धन लाभ के भी योग बनेंगे। संतान सुख की वृद्धि भी हो रही है, आपके संतान का इस समय विवाह भी तय हो सकता है। मकर राशि की ओर आते हैं। मकर राशि में दशम भाव में बुध वक्री होंगे। तृतीयेश यहाँ पर माफ कीजिएगा छठे भाव का स्वामी और भाग्य का स्वामी होगा। भाग्य में कुछ रुकावटें रह सकती हैं। ये समय आपके लिए मिला जुला रहेगा। कार्यस्थल पर कोई लापरवाही करना आपको बड़ा महंगा पड़ सकता है, इसलिए सोच समझ कर करें। बुधवार के दिन इलायची का दान करें 3 नवंबर तक, तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। इस समय जितना आप धार्मिक होंगे उतना आपके लिए शुभ रहेगा। धन निवेश करने से मकर राशि वालों को बचना चाहिए। आते हैं कुंभ राशि की ओर। कुंभ राशि वालों, आपके लिए ये जो गोचर रहेगा ये भाग्य में वृद्धि करेगा, धन लाभ होगा, संतान सुख की वृद्धि होगी, समाज में मान सम्मान ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। इस समय कार्य व्यवसाय में आपको बड़ा फैसला करना पड़ेगा जो आपके लिए लाभप्रद साबित होगा, यानी कि इस समय जो फैसला लेंगे वो फायदेमंद साबित होगा, धन लाभ भी होगा, नौकरी व्यवसाय में अच्छी तरक्की होगी। आते हैं मीन राशि की ओर। मीन राशि वालों, आपके लिए ये समय थोड़ा सा चिंताजनक रहेगा। व्यर्थ के वाद विवाद, सेहत संबंधी कष्ट, त्वचा संबंधी रोग, कफ कोल्ड एलर्जी इस समय बढ़ सकते हैं। घर परिवार में भी किसी का स्वास्थ्य खराब रह सकता है, खासकर आपके भाई बहन का। थोड़ा सा संभल कर चलें, व्यर्थ के वाद विवाद से बचें तो आपके लिए बेहतर साबित होगा, अन्यथा आपको परेशानी रह सकती है। तो दर्शकों, ये बताया हमने कि 14 अक्टूबर को बुध बारह बजकर तिरतालीस मिनट पर दोपहर में Rashiparivartan ना करके वक्री हो गए हैं तुला राशि में। जी हाँ दर्शकों, तुला राशि में वक्री हुए हैं बुध। इसका बारह राशि पर प्रभाव हमने आपको बताया। और ये जो राशिफल है, सभी दर्शक जानना चाहते हैं किस आधार पर होता है। देखिए, हमारा राशिफल चंद्रमा के आधार पर होता है। आपकी कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है उसके आधार पर ही हम राशिफल बताते हैं और उसी के आधार पर भी आपको देखना चाहिए। ये ना तो जन्म लगन पर, ना ही आपके सूर्य राशि के आधार पर लागू होगा, ना नाम राशि पर, ये केवल आपकी चंद्रमा राशि पर आधारित है। अगर किसी भी राशि को कोई धन संपत्ति की इस तरह की परेशानी हो रही है, मानसिक तनाव है, स्वास्थ्य हानि है, तो उनको गणपति जी की आराधना करनी चाहिए और काले कुत्ते को रोटी देने से उनको विशेष लाभ मिलेगा। केसर का तिलक या सफेद चंदन का तिलक नाभि पे लगाएं, माथे पे लगाएं तो विशेष लाभ मिलेगा। बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाएं, हरी वस्तुओं का, हरी मिठाइयों का बुधवार को दान करें तो विशेष लाभ मिलेगा। बुधवार के दिन कॉपी पेन का अगर आप दान करेंगे स्कूल के बच्चों को या उनको कोई स्टेशनरी का सामान देंगे तो भी आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपको कष्टों से मुक्ति मिलेगी। एक बहुत ही सुंदर उपाय है कि बुधवार के दिन गणेश जी को आपको सिंदूर चढ़ाइए तो भी आपको कष्टों से मुक्ति मिलेगी। तो दर्शकों, हमने आपको बताया बुध का Rashiparivartan. अगर आप भी अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं तो हमसे समय लेकर, अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो दर्शकों, आज फिलहाल इतना ही। आने वाले एपिसोड में कुछ और जानकारी के साथ आपके सामने फिर हाजिर होऊंगा एक नए रोचक तथ्यों के साथ। बहुत बहुत नमस्कार।